हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो गाइज ayush courses के लिए जो भी स्टूडेंट्स BAMS, BUMS, BHMS, BSMS courses में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, उनके लिए जो काउंसलिंग शेड्यूल था वो वापस से रिवाइज़ कर दिया गया है, नया काउंसलिंग शेड्यूल डाल दिया गया है। तो जो स्टूडेंट्स हैं जिनने भी अप्लाई नहीं किया है उनको अब एक और मौका मिल जाएगा। तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ, जो रिवाइज्ड काउंसलिंग शेड्यूल आया है ayush courses का, वो क्या आया है, कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे, किस राउंड की काउंसलिंग कब होगी, कब फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, कब आपको रिपोर्टिंग करनी है, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको देने वाली हूँ। क्योंकि आप सभी को पता है MBBS, BDS की जो ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग है वो आपकी राउंड वन राउंड टू हो चुकी है, मॉपअप राउंड आपका चल रहा है। अब गाइज आपके पास अगर आपको लगता है आपके कम मार्क्स है, क्योंकि अब तक आपको क्लियर हो गया होगा कि आपका एडमिशन होना है mbbs में या फिर नहीं होना। अगर नहीं होता है तो BAMS, BMS, अ, जो है अच्छे कोर्सेज माने जाते हैं ayush courses के अंदर, तो आप इनके अंदर एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि BAMS में भी काफ़ी अच्छे मार्क्स वाले स्टूडेंट्स का ही एडमिशन होता है, लो मार्क्स वालों का नहीं होता। तो, उम, रिवाइज्ड काउंसलिंग शेड्यूल डाल दिया गया है। आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ। आगे चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। अब देखिए गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं जो रिवाइज्ड काउंसलिंग शेड्यूल आया है वो। तो देखिए, तो गाइस ये टाइम शेड्यूल जो है ऑनलाइन काउंसलिंग का है, allotment process of all India quota UG seats के लिए 22-23 का आप देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन और पेमेंट जो है ये राउंड वन की है, ठीक है। राउंड वन आपका कंप्लीट हो चुका है इसके अंदर, और राउंड वन में स्टूडेंट्स को रिपोर्ट करना है 18 नवंबर से 25 नवंबर लास्ट डेट रहेगी। अब गाइस जो आपको, अ, काम आने वाला है, क्योंकि फर्स्ट राउंड में जो आपका हो गया वो हो गया, फर्स्ट राउंड का रिजल्ट भी अनाउंस हो चुका है, वो आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं सेकंड राउंड की। तो सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग है उसमें जो आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे वो 1 दिसंबर से 5 दिसंबर तक कर पाएंगे, ठीक है। पेमेंट फैसिलिटी रहेगी वो अवेलेबल रहेगी 5 दिसंबर को evening six, six P M तक। उसके बाद गाइज जो आपका, अ, चॉइस लॉकिंग का रहेगा, प्रेफरेंस फिल करने का और लॉकिंग का, वो सेकेंड दिसंबर से फिफ्थ दिसंबर ही आपका चलने वाला है। चॉइस जो होगी लॉकिंग हो जाएगा आपका 5 दिसंबर को इवनिंग थ्री पी एम से eleven fifty five P M तक आपका चलेगा। 6 से 7 दिसंबर इंटरनल प्रोसेस होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। 8 दिसंबर को सीट अलॉट हो जाएगी और 9 दिसंबर से 17 दिसंबर तक जो भी आपको कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पर आपको रिपोर्ट करना है। आफ्टर that guys जो मॉपअप राउंड आपका स्टार्ट होगा वो 23 दिसंबर से 27 दिसंबर तक आपका चलेगा।
और इसके अंदर चॉइस फिलिंग और लॉकिंग जो होगा वो 24 दिसंबर से 27 दिसंबर तक होगा। 28 29 दिसंबर इंटरनल सीट अलॉटमेंट प्रोसेस चलेगा। 30 दिसंबर को रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा और 31 दिसंबर से 6 जनवरी तक आप जो भी कॉलेज आपको अलॉट होता है उसमें आप रिपोर्ट कर सकते हैं। After that guys next fourth round होगा जो होगा आपका स्ट्रे वैकेंसी राउंड, जिसके अंदर ये होगा आपका 10 जनवरी 2023 को इवनिंग 3 पीएम के बाद जो सीट मैट्रिक्स है वो जारी कर दी जाएगी। चॉइस फिलिंग 11 जनवरी से 15 जनवरी तक कर पाएंगे। प्रोसेसिंग जो होगी सीट अलॉटमेंट की 16 से 17 जनवरी होगी। रिजल्ट 18 जनवरी को अनाउंस हो जाएगा और आपको रिपोर्टिंग करनी है 18 जनवरी से 24 जनवरी तक, ठीक है। उसके आगे क्या दिया है, जो लिस्ट रहेगी एलिजिबल कैंडिडेट्स की वो फॉरवर्ड कर दी जाएगी to deemed universities on eighteen January 2020 through twenty three for conduction of stray vacancy round. Conduction of stray vacancy round by the deemed universities from 18 जनवरी से 28 जनवरी तक। जो लास्ट डेट होगा एडमिशन का वो in A S U and H U G courses for the ayush courses 22-23 will be notified by N C I S M या एन सी एच, ठीक है। तो आपको विजिट करते रहना ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको हर टाइप की information time to time available करवा दी जाएगी। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।